Greetings to all. DM for Youth Motihari programme के तहत हम लोग इंडियन POlity का लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। अ, मेरा नाम Sameer Saurabh है। I am assistant collector Motihari and I got thirty second rank in UPSC civil services examination 2018। तो इंडियन POlity लेक्चर सीरीज़ के थ्रू हम अ, आप सभी स्टूडेंट्स को बताएँगे कि कैसे अ, जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे बीपीएससी हो, चाहे रेलवेज, एसएससी, बैंक, दरोगा का एग्ज़ाम, जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें जो भी POlity के क्वेश्चंस आते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, आप उसको कैसे टैकल करेंगे, कैसे उसको सॉल्व करेंगे। तो इस लेक्चर सीरीज़ के थ्रू हम आपको POlity को तह तक ले जाने की कोशिश करेंगे और आपको समझाएँगे कि कैसे आपको इसमें पढ़ाई करनी है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि इंडियन POlity को पढ़ा कैसे जाए। बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं कि इतना ज़्यादा पढ़ने का है, कैसे पढ़ा जाए, बुक भी काफ़ी मोटी है। तो मैं आपको बता दूँ कि ये मैं हमेशा ये बोलता हूँ सारे स्टूडेंट्स को और सारे जूनियर्स को जो भी तैयारी कर रहे हैं कि इंडियन POlity अगर आपको पढ़ना है तो एक बुक आप मान सकते हैं, लक्ष्मीकांत की बुक, जिसको कि हम बाइबल बोलते हैं POlity के लिए। तो आप लक्ष्मीकांत की बुक में देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स में बांटा हुआ है उसको। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताते हैं, यानी कि अपने संविधान के बारे में बता रहे हैं। सिटीजनशिप यानी नागरिकता के बारे में बता रहे हैं। फंडामेंटल राइट्स जिसको एफ आर बोलेंगे, फंडामेंटल ड्यूटीज़ एफ डी या डी पी एस पी जिसका full form directive principle of state policy होता है, और कुछ अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे चैप्टर्स हैं तो जिसको आपको पढ़ना है। ये वर्ड्स वगैरह सुन के आपको लग रहा होगा कि ये क्या बात हो रही है, बहुत टफ लग रहा होगा मे बी, बट आप, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि आप जितना इस बुक को पढ़ते जाएँगे उतना ये सारे वर्ड्स आपको क्लियर होता जाएगा और आप इजीली POlity को ग्रास्प कर पाएँगे और जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें बहुत आसानी से आप प्रश्नों के उत्तर दे पाएँगे। लक्ष्मीकांत में और सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट की बात होती है जिसमें parliamentary system, federalism, centre state relationships, emergency provisions, इसके बारे में भी डिस्कशन किया गया है। तो आ, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास ये किताब नहीं है इंडियन POlity की तो आप खरीद लीजिए और इस किताब से स्टार्ट कीजिए। और हमारे लेक्चर सीरीज़ के थ्रू हम आपको गाइड करते रहेंगे कि कहाँ से आपको क्या पढ़ना है ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सके इस चीज़ का। इसी में इंडियन POlity में ही फिर आगे है सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात होती है, स्टेट गवर्नमेंट के बात के बारे में बात होती है, लोकल गवर्नमेंट जिसको आप जैसे नगर परिषद, नगर पालिका आप सुनते रहते हैं न्यूज़पेपर में, इसके बारे में भी काफ़ी डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया गया है इंडियन POlity बुक में। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ जैसे कि इलेक्शन कमीशन या नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, इसके बारे में भी डिस्कशन किया गया है। तो जब ये बुक आप पढ़ेंगे तो एंड टू एंड आपको POlity के बारे में नॉलेज हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसमें जो सेकंड पॉइंट मैं बता रहा हूँ कि आपको रिवीजन मल्टीपल टाइम्स करना पड़ेगा। मतलब कि ये बुक अगर ये किताब आप खरीद रहे हैं तो इसको बार बार पढ़ना होगा। आ, मुझे मैंने इस किताब को कम से कम 20 से 25 बार पढ़ा है तब जा कर के तब भी मैं अभी कॉन्फिडेंट नहीं हूँ कि मुझे सब कुछ आता है क्योंकि इसका सिलेबस इतना वास्ट है कि आप अगर रिवाइज़ नहीं करेंगे तो चीज़ों को भूलते चले जाएँगे। तो मैं सजेस्ट करूँगा हर महीने में एक बार कम से कम ये किताब एंड टू एंड पढ़ लीजिए। तीसरा पॉइंट है कि आपको नोट्स बनाना होगा। अदरवाइज़ क्या होता है कि आप नोट्स नहीं बनाते हैं, किताब बहुत मोटी है, एग्ज़ाम के जस्ट पहले आप पढ़ने जाइएगा तो उतनी मोटी किताब को पढ़ नहीं पाइएगा। तो नोट्स आपका रहेगा एक छोटा सा, तो आप उसको पलट के एग्ज़ाम के पहले जा सकते हैं एज अ रिफ्रेशर। चौथा पॉइंट है कि न्यूज़पेपर पढ़ना है। Newspaper reading is very important क्योंकि जो भी सवाल आते हैं उसमें पुराने जो थियोरेटिकल चीज़ें होती हैं उसे कनेक्ट करने की बात होती है हमेशा। जैसे अभी इलेक्शन आ रहा है, आप न्यूज़पेपर में हमेशा देखिए कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, लेकिन फिर आप तब जैसे ही आप पढ़ेंगे फिर आपके दिमाग में आएगा अच्छा मैंने पढ़ा था इंडियन POlity में कि election commission of India is a constitutional body, वो ये सेक्शन के अंतर्गत उसके पास पावर है, तो ये आर्टिकल है, इस आर्टिकल के अंतर्गत उसके पास पावर आता है। तो आप जब न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो सब कनेक्ट कीजिए जो आप इंडियन POlity किताब में पढ़े हैं, तो इससे क्या होगा कि ओवरऑल आपको पिक्चर बहुत क्लियर कट समझ में आ जाएगा। तो ये मैंने बेसिक बता दिया कि इंडियन POlity बुक को कैसे पढ़ना है। आज हमारा पहला लेक्चर है। पहले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड किस चीज़ का? हम इंडियन POlity में सबसे इंपॉर्टेंट है कॉन्स्टिट्यूशन को पूरा पढ़ने वाले हैं। एंड टू एंड सारे आर्टिकल्स को डिस्कस करेंगे, जितने भी उसमें प्रोविजंस दिए गए हैं उसमें उसको पढ़ना है, अच्छे से समझना है, ताकि क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से हम सॉल्व कर पाएँ। हमारा पर्पस ये नहीं है कि हम POlity में पीएचडी कर लें, हमारा पर्पस बस इतना है कि अगर कोई सवाल आता है इंडियन POlity से तो वो सवाल हमसे छूटना नहीं चाहिए, बस इतना ही है हमारा। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्यों ज़रूरी है पढ़ना? तो देखिए, संविधान जब बना तो ऐसा नहीं है कि वो ऑटोमेटिक बन गया था एक रात में। उसको बनाने के पीछे बहुत सारी बैकग्राउंड स्टोरीज थी। कुछ जो ब्रिटिशर्स के समय जो बहुत सारे एक्ट्स बने थे, बहुत सारे रेगुलेशंस थे, उस सबसे हमने सीखा कुछ, और वो सब सीखते सीखते आगे बढ़ते गए और अंत में जा कर के हमने अपना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उन सबसे प्रेरणा लेकर के। तो अगर आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन समझना है तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पहले की चीज़ों को भी समझना बहुत ज़रूरी हो जाएगा। तो इसी तहत सबसे पहला होता है रेगुलेटिंग एक्ट 1773, जो कंपनी रूल को इस्टेब्लिश करता है इंडिया में, उसके बारे में बात होती है।
तो इसमें पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन ऐसे आता है कि which act, किस एक्ट के अंतर्गत गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का पोस्ट बनाया गया। तो आप देखेंगे, आप जब पढ़ लेंगे लक्ष्मीकांत बुक में तो आपको याद हो जाएगा कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था, जिसके अंतर्गत गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बोला गया। तो इस तरीके से मैंने कुछ पॉइंट्स रख दिए हर एक एक्ट के अंतर्गत जो कि इंपॉर्टेंट है और जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। कि क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली ऐसे पूछ सकता है कि किस एक्ट के अंतर्गत गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का पोस्ट बनाया गया, तो आपको याद आएगा चार्टर एक्ट 1833। तो मैं बस वो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस को एक बार पॉइंट डाउन कर देता हूँ आपके लिए। पहला इंपॉर्टेंट एक्ट है रेगुलेटिंग एक्ट 1773। इसमें, अ, कम-, ईस्ट इंडिया कंपनी के दो फंक्शन को रिकॉग्नाइज की थी, अ, ब्रिटिश क्राउन ने, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन। और जो हम बोलते हैं ना कि ब्रिटिश रूल जो था बहुत सेंट्रलाइजिंग रूल हो गया था, क्राउन रूल जो था, और, अ, जो कंपनी रूल था वो हाईली सेंट्रलाइज्ड था। तो ये जो ये वाला जो है अठारह के पहले के रूल को कंपनी रूल बोलते हैं, क्योंकि जब अठारह में जो हमारी क्रांति हुई थी अठारह की, उससे पहले इंडिया में ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल था, लेकिन अठारह के क्रांति के बाद डायरेक्ट ब्रिटिश रूल हो गया था। तो ये चीज़ आपको क्लियर कट समझने की ज़रूरत है। तो जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल था, जो एक्ट था। तो उसके अंतर्गत गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया, एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाया गया। बेसिकली इसको ऐसा समझ सकते हैं, executive council is equal, equivalent to जो हमारे आज के मिनिस्टर्स हैं उनको एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इक्विवेलेंट आप समझ सकते हैं। एक सुप्रीम कोर्ट बनाया गया, एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बनाया गया to observe the regulating act and other activities of East India Company. उसके बाद आता है पिट्स इंडिया एक्ट। इसमें क्या है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ऑलरेडी बन चुका था रेगुलेटिंग एक्ट में, तो पिट्स इंडिया एक्ट में बोर्ड ऑफ कंट्रोल एक बनाया गया, जिसका काम था ईस्ट इंडिया कंपनी के पॉलिटिकल अफेयर्स को देखना। कमर्शियल अफेयर्स को कोर्ट ऑफ डायरेक्टर देखेगा, लेकिन पॉलिटिकल अफेयर को बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखता था। और पहली बार बोला गया कि कंपनी का जो टेरिटरी है इंडिया में, ईस्ट इंडिया कंपनी का, वो ब्रिटिश पोजीशन है, मतलब ब्रिटिश का है उसमें डायरेक्ट रोल, वो ईस्ट इंडिया कंपनी की नहीं है, जो वहाँ के किंग है उसकी है वो टेरिटरी। फिर आता 1833 वाला एक्ट, जिसमें कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का नया पोस्ट क्रिएट किया गया और ईस्ट इंडिया कंपनी को प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बोला गया। और फॉर द फर्स्ट टाइम इसमें एक अटेम्प्ट लिया गया कि हम कैसे सिविल सर्वेंट का सिलेक्शन ओपन एग्जामिनेशन के थ्रू करें, बट ये सक्सेसफुल हुआ नहीं। फिर वो सक्सेसफुल ओपन सिलेक्शन वाला 1853 के एक्ट में हुआ, जो आगे है। 1853 एक्ट में ओपन सिलेक्शन हुआ है, मतलब सिविल सर्विसेज में आप एग्जाम दीजिए, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा।
इसमें separation of executive and legislative function है। इसका ये मतलब है कि एक लेजिस्लेटिव बॉडी का स्टैब्लिशमेंट किया गया। मतलब ये समझिए कि पहले बस मिनिस्टर्स होते थे, बाद में क्या हुआ कि इस एक्ट के अंतर्गत मिनिस्टर्स के अलावा असेंबली के मेंबर्स भी होने लगे जो कि लॉ मेकिंग बॉडी थे। जैसे आज के डेट में आप ऐसा समझ सकते हैं कि पहले बस मंत्री होते थे, अब मंत्री भी होने लगे और विधायक भी होने लगे। तो दोनों separation of executive and legislative function यहाँ पे हो गया था। नेक्स्ट पढ़ते हैं फिर, अभी हम इससे पहले जितना भी चार एक्ट पढ़े हैं वो वो आता था कंपनी रूल में, और अठारह की म्यूटिनी हुई, उसके बाद आता है क्राउन रूल, मतलब ब्रिटिश क्राउन बेसिकली, जो ब्रिटेन के किंग का डायरेक्ट रूल हुआ करता था यहाँ पे, उसके बारे में डिस्कशन हो रहा है। तो पहला उसमें एक्ट आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। आपको पता है अठारह में क्रांति हुई, उसके बाद अठारह में ये एक्ट आया और उसमें गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो पोस्ट था उसको काट करके वाइसराय ऑफ इंडिया बोला गया। ये वाइसराय जो होता है, वाइस ऑफ रॉयल होते हैं, रॉयल मीन्स जो वहाँ के किंग होते हैं उसका उसका रिप्रेजेंटेटिव को वाइसराय बोला गया। और एक इंग्लैंड में ही सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का नया पोस्ट क्रिएट किया गया जिसका काम था इंडिया में वाइसराय की एक्टिविटीज़ को देखना या जितना भी एक्टिविटी ऑफ ब्रिटेन ब्रिटेन का है उसको देखना होता है। और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की ऑफिस थी उसको एबॉलिश कर दिया गया। क्राउन रूल में तीन इंपॉर्टेंट इंडियन काउंसिल्स एक्ट आए थे जिसके बारे में मैंने बुलेट पॉइंट में लिख दिया है इसमें, आप इसको एक बार देख लीजिए और इसको समझने की कोशिश कीजिए कि 1861 का जो इंडियन काउंसिल्स एक्ट था, ये काउंसिल्स एक्ट है, इसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में ज़्यादा बात हो रही है, जो कि लॉ मेकिंग बॉडी थी उसके बारे में ज़्यादा बात हो रही है। तो 1861 में इंडियंस को लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनाना स्टार्ट कर दिया गया, क्योंकि पहले बस ब्रिटिशर्स होते थे, अंग्रेज ही होते थे। Decentralisation by restoring legislative powers to Bombay and Madras, जो पहले मैं बोल रहा था सेंट्रलाइजिंग पावर हो गया है सब कुछ, उसको डिसेंट्रलाइज करना स्टार्ट कर दिया इन्होंने। एक पोर्टफोलियो सिस्टम आया, जो पोर्टफोलियो होता है ना, अभी ये मंत्री हैं, कोई गन्ना मंत्री हैं, कोई टूरिज्म के मंत्री हैं, तो इस तरीके से जैसे पोर्टफोलियो सबको डिवाइड किया गया मंत्रियों को, तो ये भी इंडियन काउंसिल्स एक्ट में आया है। और ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर वाइसराय को दिया गया। आप जो जानते हैं आज के समय में जो ऑर्डिनेंस निकलता है, जब कोई आपका लोकसभा राज्यसभा जब जब नहीं चल रहा होता उस समय सरकार जो ऑर्डिनेंस लाती है, तो वो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर अठारह सौ इकसठ में है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है डायरेक्टली कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर कौन से एक्ट के अंतर्गत इंडिया में आया था, इंट्रोड्यूस हुआ था, तो आप बोलिएगा इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1861। 1892 में हुआ क्या फिर, जब लेजिस्लेचर में इंडियन चले गए, लेकिन इंडियंस को बजट वगैरह पे डिस्कस करने का कोई पावर नहीं था, कुछ नहीं कर सकते थे, बस खाली सुनना होता था वहाँ पे। तो फिर हम लोग स्ट्रगल करने लगे कि नहीं, हमको हमको भी अथॉरिटी मिलना चाहिए इंडियंस को भी जा करके डिस्कस करने का। तो power of discussing the budget 1892 councils act में मिला, लेकिन वोटिंग का राइट नहीं मिला। और for the first time elections हुए, बट ये डायरेक्ट इलेक्शंस नहीं थे, कुछ नॉन ऑफिशियल सीट को भरने के लिए इनडायरेक्ट इलेक्शंस थे।
फिर 1909 का जो एक्ट है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट एक्ट है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोलते हैं इसको। और इसमें क्या किया गया, जो power of discussing the budget था पहले, तो अब आपको एक्स्ट्रा पावर दे दिया गया कि अब power to ask some supplementary questions and move resolutions on budget. तो लेकिन अभी भी वोटिंग का पावर नहीं इसमें दिख रहा है। और जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थे, मतलब जो मिनिस्टर्स होते थे, मंत्री, उसमें इंडियंस को भी अब लाने लग गए ये लोग। लेकिन इसमें एक सबसे खराब चीज़ हुआ था वो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मुस्लिम्स, जो कि कम्युनल कम्युनलाइजेशन ऑफ जो लेजिस्लेटिव काउंसिल हुआ यहीं से स्टार्ट हुआ। और ये फिर आगे चल करके जो यह है ये आ, हमारे आ, मतलब डिफरेंट रिलीजन्स के बीच में इसने मतभेद पैदा किया। तो बेसिकली यही है कम्युनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मुस्लिम्स, जिसने हिंदू और मुस्लिम्स के बीच में एनमिटी को बढ़ावा दिया। नेक्स्ट आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। इसमें क्या है कि सेंट्रल और स्टेट के जो सब्जेक्ट्स थे उनको डिवाइड कर दिया गया, डायरकी का सिस्टम लाया गया। डायरकी में ट्रांस डायरकी का मतलब होता है कि दो सब्जेक्ट, दो तरीके के सब्जेक्ट होते हैं, एक ट्रांसफर्ड और एक रिजर्व। ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट में जो मंत्री होते थे वो जो है रिस्पॉन्सिबल, जैसे आज के समय में क्या है, जितने भी मंत्री हैं they are responsible to council, to M L As, M L Cs. तो ये वही ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स वैसे ही होते थे। और जो रिजर्व सब्जेक्ट्स होते थे उसमें वाइसराय का डिसीजन ही फाइनल डिसीजन होता था। कोई इसमें जो एग्जीक्यूटिव है उसका लेजिस्लेटिव ऑर्गन से में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं वेस्टेड था, मतलब जो वाइसराय चाहेगा वही होगा। तो दोनों दो तरीके के सब्जेक्ट्स बना दिए गए थे। तो उसको इंट्रोडक्शन ऑफ डायरकी, तो क्वेश्चन सीधा ऐसे आता है कि कौन से एक्ट में इंट्रोडक्शन ऑफ डायरकी हुआ है, तो आपको बोलना होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाई कैमरलिज्म आया, मतलब बाई कैमरलिज्म को मैंने L S N R S लिखा है, मतलब लोकसभा राज्यसभा कैसे होते हैं, दो डिफरेंट ये हैं आपके बॉडीज हैं। Lok Sabha upper house, Lok Sabha is lower house and Rajya Sabha is upper house. और डायरेक्ट इलेक्शंस का इंट्रोडक्शन पहली बार इस एक्ट के अंतर्गत हुआ। और जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल में छः लोग होते थे उसमें तीन इंडियंस को रखने की बात हुई, लेकिन फिर वही हुआ कि नेक्स्ट पॉइंट है कि कम्युनल रिप्रेजेंटेशन बढ़ा दिया गया। पहले जो बस मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट मिला था वो चीज़ अब सिख, क्रिश्चियन, एंग्लो इंडियन और यूरोपियन को भी मिला। और इसमें एक अच्छी बात हुई कि सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन को स्टैब्लिश किया गया for recruitment of civil servants. Next है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसमें तीन लिस्ट में बांट दिया गया पूरे सब्जेक्ट्स को, फेडरल, प्रोविंशियल, कंकरेंट। फेडरल हो गया मतलब कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल चलेगा, प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स में बस स्टेट गवर्नमेंट का रूल चलेगा, और कंकरेंट में दोनों का चल सकता है। जैसे आपको बता रहे हैं आज के डेट में इनकम टैक्स जो होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देखती है, लेकिन पुलिस जो होता है वो स्टेट गवर्नमेंट देखती है। तो पुलिस is a state subject, लेकिन इनकम टैक्स से रिलेटेड जैसा वाला टैक्सेशन वगैरह हो गया वो सेंट्रल सब्जेक्ट हो जाएगा आपका। और कंकरेंट है जिसमें दोनों देख सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अंतर्गत जो छः सात पॉइंट है वो मैंने लिख दिया है, और इन सारे पॉइंट्स को आप देख लीजिएगा एक बार, और जो बुक है उसे कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, और इस पॉइंट को समझने के बाद फिर आप आगे चल के बाकी पॉइंट्स को भी समझ सकते हैं। फिर इसमें जैसे है कि काउंसिल ऑफ इंडिया, जो कि काउंसिल ऑफ इंडिया आपको याद होगा, जो कि बनाया गया था 1850 एक्ट, एक्ट के अंतर्गत सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को सपोर्ट करने के लिए। ये पॉइंट नंबर सिक्स में दिख रहा है कि इसको एबॉलिश कर दिया गया। That means कि वहाँ से कंट्रोल थोड़ा कम हो गया और यहाँ के लोगों का कंट्रोल बढ़ गया, जो इंडिया में जो लोग थे। एक आरबीआई दिख रहा है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एस्टैब्लिशमेंट इसी एक्ट के अंतर्गत हुआ है। तो कभी भी क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि which, under which act RBI was, was constituted in India, तो आप लिख दीजिएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसमें तीन तरीके के पब्लिक सर्विस कमीशन की बात हो रही है, एक फेडरल, प्रोविंशियल, तीसरा जॉइंट है। तो आपको पता है federal public service commission is आज के एक यूपीएससी के इक्विवेलेंट है वो। प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन आज के बीपीएससी के इक्विवेलेंट है, और जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन भी होता है कि दो या तीन स्टेट मिलकर के आपस में बना लेते हैं कुछ सर्विस कमीशन। लास्ट एक्ट है इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट। इसमें uh, सीधी सी बात है, इसमें यह बताया गया कि ब्रिटिश रूल इंडिया में ख़त्म हो गया है, जो संप्रभुता जो थी ब्रिटिश की वो ख़त्म हो गई और भारत का इंडियन पैरामाउंटसी यहाँ पे अब आ गया है। इंडिया को राइट दिया गया कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस से सिसीड करने का, मतलब हट जाने का। जो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस ऐसे कंट्रीज थे जो कि पहले ब्रिटेन के गुलाम हुआ करते थे, तो उन लोगों ने मिलकर एक कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस बनाया था। तो इंडिया को राइट है कि आप कभी भी इससे निकल सकते हैं। दो इंडिया आज तक नहीं निकला है, जिसके कारण आप देखते भी होंगे कि कॉमनवेल्थ स्पोर्ट्स में इंडिया पार्टिसिपेट करता है। और इस एक्ट के अंतर्गत वॉइस राय का ऑफिस खत्म हो गया। ऑब्वियसली इंडिया जब इंडिपेंडेंट हो गया तो हम वॉइस राय की क्यों सुनेंगे। और गवर्नर जनरल की ऑफिस स्टैब्लिश हुई for both India and Pakistan for the time being. जब तक कि प्रेसिडेंट का पोस्ट नहीं आ गया यहाँ पे, तब तक गवर्नर जनरल का पोस्ट आया था शुरू में। और इसका वही था कि एक नॉमिनल रोल था बस, जैसे प्रेसिडेंट का भी क्या नॉमिनल रोल रहता है, बट एक्चुअल पावर जो डी फैक्टो पावर है वो प्राइम मिनिस्टर में वेस्टेड है। तो सेम केस यहाँ पे भी है, governor general was a nominal authority. चौथा पॉइंट है abolish office of secretary of state for India, क्योंकि उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी अब, क्योंकि ब्रिटिश रूल खत्म हो गया था। और एक इंपॉर्टेंट इसमें पावर दिया गया था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो इंडिया और पाकिस्तान के थे, दोनों को बोला गया था कि अडॉप्ट करना और फ्रेम करना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन। तो उसी के तहत हम लोगों ने भारत का संविधान को अडॉप्ट किया था। And lapse of British paramountcy आप जानते ही हैं। तो ये सारे एक्ट्स हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं। इसमें मैंने बुलेट पॉइंट्स बना दिया है, आपको कुछ नहीं करना है, इन सब पॉइंट्स को जा कर के जॉल डाउन करना है, अ, समझना है, याद करना है, और जो क्वेश्चंस इस तरीके से अगर आते हैं तो इसको आपको सॉल्व करना है। Thank you very much for listening to the lecture. हम और भी लेक्चर्स निकालेंगे इसमें, और आशा करते हैं कि आप लोगों को कुछ समझ में आया हो। आप कमेंट सेक्शन में कुछ सवाल पूछ सकते हैं, हम लोग ट्राई करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, अ, सवाल का जवाब देने का। धन्यवाद।